हेलो दोस्तों, मैं हूं परविंदर और आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा फेसबुक एड्स के campaign structure के बारे में। यानी कि फेसबुक एड्स के अंदर हम जो कैंपेन रन करते हैं या फिर एड्स रन करते हैं उनका जो स्ट्रक्चर है वो कैसा होता है। वैसे तो ये काफ़ी कॉमन टॉपिक है, लेकिन मैं इसको डिटेल के अंदर कवर करूंगा कौन सी सेटिंग किस लेवल के ऊपर होती हैं और आप कैसे चीज़ों को रन कर सकते हैं, फिर कैसे उनको यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसी ही हेल्पफुल वीडियोस आपको मिलती रहेंगी। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये हमारे फेसबुक एड कैंपेन का स्ट्रक्चर है। ये तीन लेवल के ऊपर होता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, सबसे ऊपर कैंपेन है, उसके बाद में एड सेट आते हैं और सबसे नीचे आता है हमारा एड। तो कैंपेन लेवल के ऊपर हम क्या करते हैं, कैंपेन लेवल के ऊपर हम गोल सेट करते हैं और इसके साथ ही हम बजट भी सेट करते हैं। जैसे कि मान लीजिए आप प्रैक्टिकल में करके दिखाऊं, हमने रीच कैंपेन जो गोल है वो सिलेक्ट किया, ऑब्जेक्टिव, और उसके बाद में हम यहाँ पर जैसे हम नीचे आते हैं तो हम नेमिंग कर सकते हैं सभी की, और जैसे ही हम कंटिन्यू करेंगे, कंटिन्यू करने के बाद हम सबसे ऊपर हमारे कैंपेन का नेम चूज़ करते हैं। उसके बाद में स्पेशल एड कैटेगरीज है, हम यहाँ पर स्पेशल एड कैटेगरी चूज़ कर सकते हैं और ये जी सेटिंग्स हैं इनको हम चेंज नहीं कर सकते, ये ऑटोमेटिक होंगी। उसके बाद में ए बी टेस्टिंग है और कैंपेन बजट ऑप्टिमाइजेशन है। कैंपेन बजट ऑप्टिमाइजेशन क्या होता है कि एक ऐड के एक कैंपेन के अंदर, यानी कि एक कैंपेन के अंदर हम मल्टीपल एड्स रन करते हैं और फेसबुक उन जो हम कैंपेन लेवल के ऊपर जो बजट सेट करेंगे, जैसे कि मान लीजिए मैं इसको ऑन कर देता हूँ और यहाँ पर मैं बजट लगाता हूँ हज़ार रुपये या फिर दस हज़ार रुपये, जो भी मैं बजट लगाता हूँ, तो फेसबुक क्या करेगा, जो भी इस कैंपेन के अंडर में मैं जितने भी एड सेट बनाऊँ, मान लीजिए मैंने दो बनाए, तीन बनाए, तो फेसबुक ऑटोमेटिक जो कैंपेन अच्छा परफॉर्म करेगा उसको ज़्यादा जो पैसे हैं वो डिस्ट्रीब्यूट कर देगा ऑटोमेटिकली। इसको बोलते हैं कैंपेन बजट ऑप्टिमाइजेशन। इसको मैं कभी डिटेल के अंदर अलग से एक वीडियो में कवर करूंगा। तो ये सभी सेटिंग्स हम यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद में हमारी जो एड शेड्यूलिंग है वो भी यहाँ पर अवेलेबल है। एड शेड्यूलिंग और बजट की सेटिंग है, ये दोनों हमें एड सेट लेवल के ऊपर भी देखने को मिलती हैं। तो जो शेड्यूलिंग है वो हमेशा काम करती है लाइफ टाइम बजट के ऊपर। जब हम लाइफ टाइम बजट चूज़ करते हैं तो हमारी जो शेड्यूलिंग के ऑप्शन है वो हमें आते हैं। कैंपेन के बाद में जो हमारी सेटिंग्स आती है वो हमारी आती है एड सेट लेवल की। एड सेट लेवल के ऊपर हम क्या कर सकते हैं, जैसे कि हम अगर मैं एड सेट लेवल की सेटिंग्स की बात करूं तो एड सेट लेवल के ऊपर हम हमारी जो ऑडियंस है हम उसको बनाते हैं, जो बजट है वो शेड्यूल करते हैं और हमारा जो बजट है उसको सेट करते हैं और जो शेड्यूलिंग है ऐड की कब दिखाई जाएगी उसको शेड्यूल करते हैं। इसके साथ ही जो बिड है वो भी हम एड सेट लेवल के ऊपर ही लगाते हैं। तो चलिए मैं नेक्स्ट लेवल के ऊपर चलता हूँ। तो जैसे ही हम एड सेट लेवल के ऊपर आते हैं तो आप देख सकते हैं सबसे ऊपर हमारा एड सेट का नेम है। उसके बाद में हम पेज चूज़ कर सकते हैं और डायनामिक क्रिएटिव है, ये सेटिंग्स भी आपकी यहाँ पर अवेलेबल मिलेगी। बजट को हम चेंज कर सकते हैं, शेड्यूलिंग हम कर सकते हैं और सबसे इम्पोर्टेंट है ऑडियंस, ऑडियंस हम यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद में जो प्लेसमेंट है, ये दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो एडसेट लेवल के अंडर में आता है। और जो तीसरे नंबर पर है वो है ऑप्टिमाइजेशन और डिलीवरी। हम अपने जो ऐड है उसको हम ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैं अगर शो एडवांस के अंदर करता हूँ तो हम यहाँ पे जो सेटिंग्स हैं आप देख सकते हैं, ऑप्टिमाइजेशन की सेटिंग है, वो रीच है हमारी, इसके साथ ही इम्प्रेशन है। ये जो रीच का कैंपेन जो ऑब्जेक्टिव मैंने चूज़ किया उसके अंदर ये अलग से ऑप्शन है, और जो दूसरे ऑप्शन हैं जैसे जो दूसरे ऑब्जेक्टिव हैं उनके अंदर आपको अलग ऑप्शन यहाँ पे मिलेंगे। उसके बाद में हम आते हैं एड लेवल के ऊपर। तो एड लेवल के ऊपर हमारी जो सेटिंग्स हैं वो हमें मिलेगा कि जो हमारे कस्टमर्स को जो ऑडियंस है, जो हमारी ऑडियंस है या फिर कस्टमर है, उनको क्या दिखाई देगा। तो यहाँ पर हम अपना जो ऐड है उसको क्रिएट करेंगे। Video, image, carousel, text copy है, बटन है, लैंडिंग पेज है, ये सभी चीज़ें हम एड सेट एड लेवल के ऊपर करते हैं। तो मैं नेक्स्ट के ऊपर आता हूँ और एड लेवल के ऊपर आता हूँ। तो जैसे ही मैं एड लेवल के ऊपर आया, आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे ऊपर एड का नेम है, उसके बाद में पेज चूज़ करना है। इंस्टाग्राम को जो अकाउंट है वो हम यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। जो फॉर्मेट है हमारी एड का फॉर्मेट है वो हम यहीं पर चूज़ करेंगे कि हमें कौन से फॉर्मेट के अंदर जो एड है वो रन करना है। उसके बाद में मैं नीचे आता हूँ स्क्रॉल करके और इंस्टेंट एक्सपीरियंस है वो भी हम यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। ऐड क्रिएटिव है, यहाँ पर हम इमेज, वीडियो या फिर जो भी फाइल हमें अपलोड करनी है वो हम यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। उसके बाद में प्राइमरी टेक्स्ट है, वेबसाइट हम ऐड कर सकते हैं। ट्रैकिंग का जो फंक्शन है वो भी हम यहाँ पर सेटिंग कर सकते हैं। तो ये तो थे हमारे जो कैंपेन ऑब्जेक्टिव है। तो ये तो थे हमारे जो कैंपेन का स्ट्रक्चर है, फेसबुक कैंपेन का स्ट्रक्चर। अगर मैं इसको समराइज़ करूँ तो कैंपेन लेवल के ऊपर हमारा होता है गोल की सेटिंग, यानी कि हमें चूज़ करना होता है कि हमें चाहिए क्या है, या फिर हम ट्रैफिक चाहते हैं, हमें लीड चाहिए या फिर हमें इंगेजमेंट चाहिए, वो हम कैंपेन लेवल के ऊपर करते हैं। एड सेट लेवल के ऊपर हम करते हैं कि हमें किसको दिखाना है, कहाँ दिखाना है, कब दिखाना है। ये जो सेटिंग है ये हमारी एड सेट लेवल के ऊपर आती है। और एड लेवल के ऊपर आती है हमें क्या दिखाना है, वो जो सेटिंग्स हैं वो हमारी एड लेवल के ऊपर आएंगी। तो मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। ऐसी ही और हेल्पफुल वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए धन्यवाद।